Minecraft mods जिनमें कभी होती है मौज मस्ती तो कभी गम। I am lonely but कभी कभी ये काफी काम भी आते हैं। इसीलिए I found the most useful MCPE mods, जैसे कि ये, जिसमें अगर तुम किसी डंजन में घूम रहे हो एंड तुम्हें मिले स्पॉनर, जिसको देख के लगता है कि ये भी तुम्हारी क्रश जैसा है, आंखों के सामने है बट तुम्हारा नहीं हो सकता। आई uh, मीन इस मोड का यूज करके तुम स्पॉनर को कलेक्ट कर सकते हो, वो भी अंदर के एग के साथ। बस पिकैक्स पे सिल्क टच लगाओ एंड क्राउच करके एन्चांटमेंट टेबल पे होल्ड करो एंड डन, तुम्हारी एन्चांटमेंट लग गई। अब तुम स्पॉनर माइन करके अपना पर्सनल फार्म बना सकते बच्चे।
तेरी माँ की।
ये वाला मॉड लगाते ही तुम्हारे पास इतनी सारी स्वॉर्ड आ जाएगी, बट ये सारी एक ही स्वॉर्ड है नहीं, जैसे कि इसका डैमेज देखो। तो बेसिकली अब तुम कोई भी स्वॉर्ड क्राफ्ट करोगे उस पे रेट ही होगी, common, uncommon, rare and epic, and इनका डैमेज भी बढ़ेगा। और अभी तो रुको, ये आइटम क्राफ्ट करो एंड then smithing table से तुम डैमेज भी बढ़ा सकते हो। अभी और है, इसको डायमंड या किसी भी और के साथ अपग्रेड करो, जैसे कि level one two three four five up to S, and S वाले का डैमेज है 93 विदाउट एन्चांटमेंट्स। अभी मेरे सामने इतने सारे ज़ॉम्बीज एंड हाथ में ये स्वॉर्ड, और पांच सेकंड में खेल खत्म। बट ये इतने सारे फ्लैश का क्या करूं? वेल टेंशन नॉट, ये मोड का यूज करके फ्लैश भी काम का होगा। वो सब तो ठीक है, मैं इंडियन एड्स की तरह क्यों मोड बता रहा हूँ? वेल टेंशन नॉट, ये बूटी फिक्सर 3000 का यूज करके फिक्स करे अपनी बवासीर। तो सबसे पहले तुम फ्लेश को पकाकर खा सकते हो एंड दूसरी चीज, इस कुक्ड फ्लेश को स्मोकर में कुक करो एंड तुम्हें मिलेगा लेदर। द चौथे नंबर वाला मॉड इज कनेक्टेड ग्लास। तो बस नॉर्मल गंदे आथू ग्लास को यहाँ पे डालो एंड तुम्हें मिलेगा प्यारा कनेक्टेड ग्लास, जो कि नॉर्मल से ऑब्वियसली काफी सही लगता है। एंड हाँ, ये नया वर्जन है तो 1.21 में भी चलेगा। तो जाओ कनेक्टेड ग्लास यूज करो ताकि मैं तुम्हें नहाते हुए देख सकूं। एक और चीज जो काफी यूजलेस है वो है ये, मुझे तो जब भी ये वर्ल्ड में मिलता है, हाँ कितना पीसफुल है। बट अब तुम इसको नहीं मारोगे क्योंकि वन टू थ्री तेरी ऐसी की तैसी। फिर से ट्राई करते हैं, थ्री टू वन। या अब ये तुम्हें देगा पूरा नेदरराइट गियर, वो भी एन्चांटेड, एंड ये काफी महंगा है तो तुम्हें ग्राइंड भी करना पड़ेगा, तो उस हिसाब से चीटिंग भी नहीं हुआ। And now I got something illegal, किसी को बताना मत, बट ये है वर्टिकल स्लैब्स। हाँ, इस मोड में काफी सारे वर्टिकल स्लैब्स एंड काफी सारे से आई मीन हर एक ब्लॉक का स्लैब है, एंड इससे तुम काफी कुछ बना सकते हो, जैसे कि मैंने बनाई ये बालकनी या फिर ये जो भी है, और कुछ है नहीं इसके बारे में बताने को। तो अगला वाला देखिए जो कि है टूल स्वैपर। तो तुम्हें बस ये क्राफ्ट करना, सारे टूल इसके अंदर डालो और एक हाथ में रखना। अभी मैं सैंड माइन कर रहा हूँ एंड बूम, नोटिस किया क्या हुआ? रिप्ले देखो। अभी मैं सैंड माइन कर रहा हूँ एंड बूम। एंड अब अगर मुझे फिर से सैंड तोड़नी है तो वो अपने आप चेंज हो जाएगा। एंड अगर मैं पागल हो चुका हूँ। एंड अगर सैंड के नीचे स्टोन आ गया अगेन अपने आप पिकैक्स आ जाएगी। एंड अगर किसी को मारना है तो अपने आप स्वॉर्ड बाहर आ जाएगी। एंड इतने अच्छे मॉड के लिए तो भीख मांगना बनता है। लाइक करो। नेक्स्ट इज 3D combat जिससे बेसिकली तुम ऐसे गूफी तरीके से उड़ सकते हो। क्या कर रहा है भाई ये तू? या फिर भाग सकते हो, जैसे तुमने बीच में कर दियो। और हाँ जब तुम मारोगे, तब भी काफ़ी सारी चीज़ें करता है। बट ये क्या कर रहा है? ए यू बट हाँ अगर तुम थर्ड पर्सन में हो या फिर मल्टीप्लेयर में तो ये काफ़ी सही लगता है। इस वाले मोड को यूज़ करके तुम ये टेबल को फेंक दोगे, क्योंकि ये ऐड करता है एन्चांटमेंट टेबल बट बेटर तो इसको ओपन करते ही कुछ ऐसा मेनू आएगा जिसपे तुम्हारी सारी जानकारी और फ़ोटो आएगी। मैं माइनक्राफ्ट में भी गंदा दिखता हूँ। और यहाँ पे तुम्हारी इन्वेंट्री की सारी चीज़ें आएँगी। मैंने पिकैक्स सिलेक्ट की है एन्चांट एंड अब तुम अपने आप से कोई भी एन्चांट लगा सकते हो। एंड कितने भी लेवल की लगा सकते हो। एंड हाँ एन्चांट करने के लिए एक्सपी के साथ साथ ये भी लगता है और तुम एन्चांट को ट्रांसफ़र भी कर सकते हो एक से दूसरी चीज़ पे और साथ में डिसएन्चांट भी कर सकते हो। तो ये बेसिकली सब चीज़ में अच्छा है, जो कि तुम नहीं हो but it's okay keep trying your best bro and for the last one I have a UI pack जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें क्विक क्राफ्टिंग डस्टबिन या फिर एक क्लिक में आइटम मूव करना ड्रॉप सिस्टम जिससे तुम चीज़ें एक एक करके ड्रॉप कर सकते हो, या फिर पूरी इन्वेंट्री एक साथ ड्रॉप कर सकते हो। और सबसे तगड़ी चीज़ है ब्रूइंग स्टैंड पे पूरा गाइड है कि किससे क्या होता है। एंड यही गाइड स्प्लैश पोशन और लिंगरिंग पोशन के लिए भी है। एंड और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे कि damage and health indicator durability viewer and और भी काफ़ी कुछ। And yeah that's it for the video मेरी आवाज़ थोड़ी डिफरेंट लग रही होगी क्योंकि मुझे <coughs> मुझे मुझे काफ़ी जुकाम है। एंड आई टोल्ड यू कि मैं ट्राई करूँगा वीडियो थोड़ी जल्दी हो सके एंड मैं पूरा ट्राई कर रहा हूँ। And yeah thank you for watching I love you all bye bye.